Hi everyone, welcome back to GEEKS IDEA. ZAHOOR MIR FAST REVISION चल रहा है। आज हमारा नया यूनिट स्टार्ट हो रहा है जियोग्राफी। जियोग्राफी में चार पांच टॉपिक्स है। ये यूनिट फोर है। डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ जे एंड के है, टोपोग्राफी है, जैसे कि यहाँ पे आपको दिखेगा climate, soils, rivers and lakes, mountain range and glaciers, ये हमें जियोग्राफी में पढ़ना है। अब देखते हैं, अगर एक ही में एक ही लेक्चर में कंप्लीट हो गया तो ठीक, अगर मुझे लगा कि बोरिंग हो जाएगा तो फिर मैं rivers and lakes, mountain ranges and glaciers अलग वीडियो लेक्चर्स के लिए बनाऊंगा। फिलहाल स्टार्ट करते हैं जियोग्राफी। सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ जे एंड के पढ़ेंगे, कुछ हिस्ट्री से रिलेटेड पॉइंट्स पढ़ेंगे। सबसे पहले जे एंड के में क्या बनाया गया, यहाँ पे जे एंड के में सबसे पहले जो डिस्ट्रिक्ट्स का नाम रखा गया, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन, जैसे कि कंट्री को एडमिनिस्टर करने के लिए स्टेट्स बनाए जाते हैं, इसी तरह स्टेट को एडमिनिस्टर करने के लिए छोटे छोटे यूनिट्स बनाए जाते हैं, जिनको एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाया जाता है। उस पहले एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट का नाम रखा गया परगनाज, यानी कि जैसे आजकल के डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ से पहले बनाए गए थे परगनाज। फिर परगनाज को जब डोगरा रूल आया, उन्होंने परगना हटाया और उन्होंने क्या बनाया, जिलाज एंड तहसील्स, जिलाज एंड तहसील्स। तो जो सर वाल्टर लॉरेंस ने की थी यहाँ पे, उसकी रिकमेंडेशन पे वजारत में कुछ रीएडजस्टमेंट की गई थी। जब ज़िलाज एंड तहसील्स बनाए गए थे, ज़िलाज को फिर डेजिग्नेट किया गया था वजारत, यानी कि ज़िलाज का नाम क्या रखा गया, वजारत। इन वजारत की रीएडजस्टमेंट किसने करवाई, सर वाल्टर लॉरेंस ने। कब, 1892 में। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और फिर क्या किया गया, फिर इन डिस्ट्रिक्ट्स की भी कुछ रीएडजस्टमेंट की गई थी 1951 में, फिर से कर दी गई 1947 में। ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर डिस्ट्रिक्ट्स को बनाया गया था sub divided into tehsils and नियाबत्स, वेरी इंपॉर्टेंट, तहसील्स एंड नियाबत्स। आज आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको मिलेगा डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट के बाद क्या फिर आ जाता है, डिस्ट्रिक्ट के बाद आपको मिल जाता है तहसील, ब्लॉक, पंचायत। यही एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स आजकल आपको पाए जाएंगे। डिस्ट्रिक्ट किस में डिवाइड होता है, तहसील में, तहसील फिर ब्लॉक में, फिर ब्लॉक पंचायत में, इस तरह फिर एडमिनिस्ट्रेशन हो जाती है। तो 20 डिस्ट्रिक्ट्स है, 10 जम्मू में, 10 कश्मीर में। ये इंडिया जे एंड के का मैप है, जिसमें पीओके भी इन्होंने ये कर लिया है, इंट्रोड्यूस कर लिया है। नीचे वाला जे एंड के है, ये तो पता ही है जे एंड के, और ऊपर लद्दाख, जिसमें गिलगित हुंजा भी इन्होंने कवर कर लिया है। अब हम डिस्ट्रिक्ट्स की बात करेंगे। ये डिस्ट्रिक्ट्स के नाम है, जम्मू के 10, कश्मीर के 10।
जम्मू में कौन कौन सा है? डोडा, जम्मू, कठुआ, किश्तवाड़, पुंछ, राजौरी, रामबन, रियासी, सांबा, उधमपुर। तो यहाँ पे आपको क्या याद रखना है? D J K two P R two R three S U. तो आप ऐसे कोड बना सकते हो, D J K two P R three S U. तो आप जम्मू के लिए बना सकते हो। कश्मीर का क्या है? अनंतनाग, अनंतनाग है B two, Budgam Baramulla, B three sorry, Budgam Baramulla Bandipora, G K two P S two ये है, A B three G K two P S two, ये है डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ कश्मीर। अब एक एक करके इनको हमें पढ़ना है। सबसे पहले अनंतनाग के बारे में पढ़ना है। अनंतनाग के बारे में आपको क्या याद रखना है? अनंतनाग के बारे में सिर्फ आपको याद रखना है कि इसको ग्रैनरी ऑफ कश्मीर वैली बोला जाता है, ग्रैनरी ऑफ कश्मीर वैली बोला जाता है इसका। और कौन सा पॉइंट इसका इंपॉर्टेंट है? इसका एरिया आपको याद रखना है 3574। डिस्ट्रिक्ट साइड पे लिखना है, या तो इसी बुक को हाईलाइट कीजिए, या तो अगर कोई नोट्स बना रहा है वो लिख सकता है अनंतनाग के सामने, वो लिख सकता है ग्रैनरी ऑफ कश्मीर वैली और उसका एरिया वो कवर कर सकता है। बस इतना याद रखना है इसके रिलेटेड। उसके बाद आएगा दूसरा डिस्ट्रिक्ट बड़गाम। बड़गाम के बारे में क्या आपको याद रखना है? ये जो बड़गाम जनाब है इसको कहाँ से कार्व आउट किया गया था? श्रीनगर। श्रीनगर और बड़गाम पहले एक ही हुआ करता था, लेकिन फिर जुलाई एक 1979 में बड़गाम को अलग कर दिया गया फ्रॉम श्रीनगर। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और इसका एरिया क्या है? 1361 स्क्वायर किलोमीटर है। ये हमें क्यों याद रखना है एरिया? क्योंकि कभी हमें पूछा जा सकता है सबसे बड़ा एरिया के लिहाज से कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, सबसे छोटा कौन सा है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। हमें सारे याद नहीं रखने, एरिया इसलिए लिखा रहा हूँ ताकि लास्ट पे हम देखें कि सबसे छोटा कौन है, सबसे बड़ा कौन है, वरना एरिया किसी का नहीं पूछा जाएगा। ये आपको पता होगा कि एयरपोर्ट बड़गाम डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ता है और करेवाज भी यहाँ पे है। बस ये दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद, उसके बाद बात करते हैं बारामूला की। किसकी? बारामूला की। बारामूला रिवर जहलिम पे है, ये तो सबको पता होगा। Large Baramulla district is the largest district of valley. Valley के लार्ज कश्मीर में सबसे बड़ा एरिया के हिसाब से कौन है? बारामूला। इसका एरिया कितना है? 4243। जे एंड के का नहीं बल्कि कश्मीर का सबसे बड़ा बारामूला एरिया के हिसाब से। इसमें कौन सा पॉइंट वन है? लाइफ लाइन सिंध रिवर एक है जो कि लाइफ लाइन ऑफ डिस्ट्रिक्ट मानी जाती है।
कौन सा? Muzaffar Punchpora Baramulla is largest producer of horticulture products. Horticulture products का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर कौन है? बारामुल्ला, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट। और इसमें क्या याद रखना है, पीओ की यहाँ से है, मोहरा पावर हाउस यहाँ पे है, मोहरा पावर हाउस आपको यहाँ पे मिलेगा। इसको पहले वरमुल्ला भी बोला जाता था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इससे रिलेटेड कुछ। अब करते हैं बात बांडीपोरा की। बांडीपोरा वेरी इंपॉर्टेंट है। ये कब बनाया गया डिस्ट्रिक्ट? 2007 में आठ डिस्ट्रिक्ट्स नए बनाए गए थे। ये आपको याद रखना है कौन कौन सा सब, उसमें एक है बांडीपोरा, 2007 में नया डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा है। इसका एरिया कितना है? 345 स्क्वायर किलोमीटर, यानी कि सबसे छोटा। एग्रीकल्चर यहाँ पे किशन गंगा यहाँ से फ्लो करता है। किशन गंगा किसकी ट्रिब्यूटरी है ये आपको बताना पड़ेगा, ये हम आगे भी पढ़ेंगे। किशन गंगा किसकी ट्रिब्यूटरी है। वर्ल्ड फेमस वुलर लेक भी यहाँ पे पड़ता है बांडीपोरा में, सॉरी वुलर लेक यहाँ पे नहीं है। World famous Wular lake lends attraction to this district and provides economic activity to, हाँ वुलर लेक भी यहीं पे पड़ेगा। अल्दो कश्मीर इज, यहाँ की लैंग्वेज जो है Shina Dard is the local language in Gurez and Tulail areas, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में, बांडीपोरा डिस्ट्रिक्ट में आते हैं गुरेज और तुलेल एरिया, उनकी जो लोकल लैंग्वेज है वो है शीना या दर्द। ये पॉइंट कभी पूछा जा सकता है। उसके बाद आएगा हमारा गांदरबल। गांदरबल 2007 में बनाया गया था, जैसे कि बांडीपोरा बनाया गया था 2007 में, इसी तरह गांदरबल भी 2007 में बनाया गया। ये कहाँ से कार्व आउट किया गया? श्रीनगर से। कहाँ से? श्रीनगर से। और इसका एरिया है 259, जो कि सबसे छोटा है। मुझे लगा था हम अभी गांदरबल पढ़ रहे हैं, तो गांदरबल ही सबसे छोटा एरिया के हिसाब से है। गांदरबल के एरिया से एक रिवर निकलता है सिंध रिवर, जिसको life line of the district बोला जाता है, सिंध रिवर। तो gateway of sky touching denuded magnificent मतलब लद्दाख यहीं से जाता है। लद्दाख को क्या बोला जाता है? मून लैंड। उसका गेटवे क्या है? गांदरबल। ये आपको याद रखना पड़ेगा, gateway to Ladakh, gateway to Ladakh. उसके बाद हम बात करेंगे कुलगाम की। किसकी? कुलगाम की, जिसको बोला जाता है राइस बाउल। ये कब बनाया गया था? 2007 में। जब 2007 में बनाया गया तब से पहले किसके साथ था? अनंतनाग के साथ। तो इसका वेशो यहाँ से गुजरती है। वेशो किसकी ट्रिब्यूटरी है? ये है झेलम की ट्रिब्यूटरी। 410 इसका किलोमीटर एरिया है। बस यहाँ पे ज़्यादातर कॉलेज है, यानी कि कैनाल्स है जहाँ से इरिगेशन होती है लैंड के लिए, सबसे ज़्यादा कॉलेज यहीं पे, इसीलिए इसको कुलगाम बोला जाता है। कुल मतलब नदी, कश्मीरी में नदी को कुल बोला जाता है, इसलिए इसको कुलगाम बोला जाता है। कुल मीन्स गाम मीन्स विलेज। शेख नूरुद्दीन नूरानी यहीं पे बर्थ प्लेस उसकी यहीं पे है। कुलगाम है the district, founder of Rishi culture यहीं से है। और क्या इंपॉर्टेंट है इसका?
अम्बरी वैरायटी यहाँ से निकलती है, सेबों के अम्बरी वैरायटी यहाँ से निकलती है। अम्बरी वैरायटी एक है सेब की, वो यहाँ से निकलती है। तो ये था कुलगाम का। अब हम पढ़ेंगे कुपवाड़ा, के टू पढ़ रहे हैं। कुपवाड़ा अगर यहाँ पे थोड़ा ये ब्लर है, अगर आपकी बुक आपके पास है तो मैं यहाँ पे अच्छे से पढ़ूंगा। Kupwara northern most district Kashmir valley का माना जाता है, जो कि श्रीनगर से 90 किलोमीटर की दूरी पे है। ये क्या है? नॉर्दर्न मोस्ट, सबसे नॉर्थ में ही जाता है। ये कब बना हुआ है? 1979 में, वेरी इंपॉर्टेंट। जब 1979 में कुपवाड़ा बन गया, इसका मतलब ये पहले किसी के साथ था, उससे काटा गया। ये किससे काटा गया? बारामूला से काटा गया। इसका एरिया क्या है? 2379 स्क्वायर किलोमीटर। ये आप लिख लीजिए अगर कोई नोट्स बना रहा है, अगर किसी के पास बुक नहीं है। Kishan Ganga originating from Himalayan flows through the outer areas Kupwara. Kupwara से निकल के किशन गंगा आती है, फाइनली ज्वाइनिंग जहलिम एट डोमल। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि किशन गंगा जहलिम को कहाँ पे मिलती है? डोमल, एट डोमल, जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड मुजफ्फराबाद में, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। तो ये थे कुपवाड़ा से रिलेटेड कुछ दो तीन पॉइंट्स। हमें वही पढ़ना है जो इम्पोर्टेंट। पुलवामा कब बनाया गया था? पुलवामा जिना बनाया था 1979 में। तो उससे पहले किसके साथ थे? अनंतनाग। That means Anantnag के साथ पहले कौन डिस्ट्रिक्ट्स हुआ करते थे? पुलवामा भी उसके साथ हुआ करता था और कुलगाम भी। पुलवामा को कब इससे निकाला गया? 1979 में। कुलगाम को कब? 2007 में। उसके बाद पुलवामा को आपको याद रखना है कि आनंद ऑफ कश्मीर इसको बोला जाता है। सबसे ज़्यादा मिल्क कहाँ से निकलता है? पुलवामा से, इसलिए इसको आनंद ऑफ कश्मीर निकल बोला जाता है। ये हमने पढ़ा भी है। इसका एरिया क्या है? 1086। यहाँ से सफरन कल्टीवेशन पाम्पोर, क्योंकि पाम्पोर पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। पाम्पोर सैफरन कल्टीवेशन आपको याद रखना है यहाँ पे। उसके बाद हम शोपियाँ पढ़ेंगे। शोपियाँ ये कब बनाया गया? 2007 में। शोपियाँ पहले किसके साथ हुआ करता था? पुलवामा के साथ। तो 2007 को आपको याद रखना है। 2007 में कौन कौन सा बनाया गया? बांडीपोरा, बारा, हमने बांडीपोरा, गांदरबल, पुलवामा, कुलगाम अभी तक फिलहाल पढ़े। इसका एरिया है 312। सबसे एरिया अभी तक हमने किसका पढ़ा? गांदरबल का। वो कितना था? वो था 200। गांदरबल का एरिया है दो सौ fifty nine, two five nine, two five nine. इसका शोपियां के बारे में आपको याद रखना है, शे पयन इसका एक्चुअल नाम था, शे पयन, रॉयल सिटी यानी कि शाह पयन, यहाँ पे रॉयल्स रहा करते थे। इसका इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि अबाउट इस फ्रेडरिक ड्रू ने इसके बारे में कुछ बोला है वाइल जस्टिफाइंग, यानी कि शाह पयन इसको इसलिए नाम पड़ा क्योंकि यहाँ पे रॉयल सिटी का मतलब है। फ्रेडरिक ड्रू ने ये बोला है शाह पयन के बारे में।
एप्पल बाउल ऑफ कश्मीर इसको बोला जाता है। राइस बाउल किसको बोला जाता है? कुलगाम को। जामिया मस्जिद यहाँ पे एक है जो कि मिलती जुलती है जामिया मस्जिद श्रीनगर के साथ। बस इतना ही इसका इंपॉर्टेंट है। Srinagar very important, Venice of East इसको बोला जाता है, न्यूक्लियस ऑफ कश्मीर भी इसको बोला जाता है। रिवर जहलिम पे है ये, हर किसी ने देखा होगा रिवर जहलिम श्रीनगर में से चलते हुए। समर कैपिटल है ये, 1979 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है। 1979 में बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स बनाए गए, तो 1979 किसका एरिया याद रखना है? श्रीनगर का। बस, और इसमें क्या याद रखना है? डल है यहाँ पे, ये सबको पता है। Tulip garden, Indira Gandhi tulip garden, सब कुछ, निशात बाग, शालीमार बाग, ये सबको पता है। फ्लोटिंग मार्केट यानी कि किश्तियों पे जो मार्केट्स लगते हैं डल लेक में, वो भी यहाँ पे मिलेगा, तो ये आपको पता ही होगा। अब याद रखते हैं डोडा। अब आए गए जम्मू के। Doda is the largest district in Jammu and Kashmir. सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट कौन है? जम्मू एंड डोडा, 8912। सबसे छोटा कौन है? Ganderbal. It was carved out of erstwhile Udhampur. आजकल का जो उधमपुर है उसी के साथ हुआ करता था ये। 1948 में से ये अलग कर दिए गए, उधमपुर अलग, डोडा अलग। इसके बारे में हमें क्या याद रखना है? इसके बारे में बस यही दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। चिनाब मेन रिवर यहाँ पे है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ का मेन रिवर कौन है? चिनाब। चिनाब पे कौन कौन से, ये हम आगे भी पढ़ेंगे। सलाल है, दुलहस्ती है, बगलिहार है, ये आपको पता होना चाहिए। अब सिटी ऑफ टेम्पल्स तो हर किसी को पता होगा, जम्मू है। रिवर तवी यहाँ से निकलता है, इसका एरिया है 2342, 2342। एरियाज में क्यों बोल रहा हूँ फिलहाल, कभी कभार सेकंड मोस्ट, सेकंड लार्जेस्ट भी बोला जाता है, इसलिए यहाँ पे, वरना किसी डिस्ट्रिक्ट का अलग से एरिया आपको नहीं बोला जाएगा। मोस्ट पॉपुलस डिस्ट्रिक्ट है ये, हमने पढ़ा भी है आगे जाके। लिटरेसी रेट यहाँ पे 83.45, 83.45। Jammu is the rail head of Jammu and Kashmir. Jammu Kashmir का रेल हेड कौन है? जम्मू। ये कहाँ पे लिखा है? ये आपको मिलेगा रेल हेड यहाँ पे, ये आपको Dogri is the most widely, ये पूछा जा, लैंग्वेज के भी पूछा जा सकता है। अब हम बात करेंगे कठुआ की। किसकी? कठुआ की। कठुआ की बात क्यों करेंगे? Because it is the gateway of Jammu and Kashmir. इसका एरिया है 2502 स्क्वायर किलोमीटर और टू मेन रिवर्स इसके क्या है? रवि एंड उज्ज, ये पूछा जा सकता है। रवि एंड उज्ज किस डिस्ट्रिक्ट में से गुजरते हैं? मेन रिवर्स क्या हैं। और यहाँ पे आपको मिलेगा Ravi Tawi irrigation complex, Ravi Tawi irrigation complex. ये थी कठुआ से रिलेटेड कुछ बातचीत। अब बात करते हैं किश्तवाड़ की, land of sapphire and saffron, यही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Land of sapphire and saffron किसको बोला जाता है? इसका एरिया है 1644 किलोमीटर। और इसके बारे में आपको याद रखना है यहाँ पे क्या क्या निकलता है। Saffron, apple, cherries, apricot, plum are grown. Kishtwari blankets are very famous. Desi ghee is abundantly free. ये दो तीन पॉइंट्स आपको याद रखने हैं बस, और कुछ याद नहीं रखना है। पुंछ के बारे में पढ़ते हैं। पुंछ को मिनी कश्मीर के नाम से जाना जाता है as per this book. Poonch is the mini Kashmir.
Poonch is the mini Kashmir. और यहाँ पे क्या है? चकंदा बाग, यहाँ पे आपको मिलेगा। Poonch has a distinction on global map for trade across LoC and crossing point at Chakan da Bagh. Chakan da Bagh आपको याद रखना है। सिचुएटिंग एट टाटा कुट्टी पीक भी यहाँ पे मिलेगा आपको। पीर पंजाल रेंज, पीर पंजाल रेंज जो कि कश्मीर वैली को ब-, ए, अलग करता है, सेपरेट फ्रॉम एलओसी को, separate from Kashmir valley. Highest peak कौन है यहाँ पे? टाटा कुट्टी 1556, ये आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। मुगल रोड यहाँ से निकलता है, जिसको हम मुगल रोड बोला जाता है, जो कि कश्मीर से राजौरी आ जाते हैं, राजौरी के थ्रू जम्मू आते हैं, उसको मुगल रोड बोला जाता है। Backward region grant fund programme, Kashmir one of the three districts है जिसको रिसीव क्या हो जाता है, backward region grant fund programme मिल जाता है। डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से। Rajouri very important, Rajouri district was carved out of Poonch district 1968। जैसे कि उधमपुर से डोडा निकाला गया था 1948 में, इसी तरह पुंछ से राजौरी निकाला गया था 1968 में। 2630 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है, पीओके वाला एरिया है, यानी कि ये किसके साथ मिलते हैं, बॉर्डर लाइन है ये। It shares a long border from Sundarbani to Bhimgari with Pakistan occupied Kashmir. पहाड़ी गोजरी डोगरा कश्मीरी यहाँ पे बोला जाता है। यहाँ पे क्या है, अनारदाना और चिकरी यहाँ की फेमस है, अनारदाना और चिकरी वुडन प्रोडक्ट्स भी यहाँ से मिलते हैं। तो गुजर बकरवाल भी यहाँ पे रहते हैं। रामबन डिस्ट्रिक्ट, रामबन डिस्ट्रिक्ट कब बन गया? 2007 की बात फिर से आ गई। ये किससे निकाला गया? डोडा से। डोडा खुद किससे निकाला गया था? उधमपुर से। कब? 1948 में। ये आपको अभी मैंने बताया। जियोग्राफिकल एरिया क्या है? 1329। यहाँ पे आपको मिलेगा Jammu and Srinagar along the Chenab river, national highway 44। Town is located on national highway 44 between Jammu and Srinagar, जो हाईवे है उस पर। रामबन डिस्ट्रिक्ट की ये याद नहीं रखना है किसके साथ बॉर्डर्स मिलते हैं, ये तो कभी नहीं पूछा जाएगा। बगलिहार पावर प्रोजेक्ट यहाँ पे आपको मिलेगा, जो कि किस रिवर पे है आपको अभी बताना है। Baglihar hydro electric power project किस पे है? Sawalkot. Another hydro electric power project is coming up at Sawalkot पे भी बनेगा। 95% depends on agriculture and allied sectors. अब हम बात करेंगे रियासी की। रियासी डिस्ट्रिक्ट कब आ गया? 2007 में। कहाँ से निकाला गया था? उधमपुर से। उधमपुर से दो चीज़ें अभी तक निकाली गई है, डोडा एंड रियासी। डोडा निकाला गया 1948 में, रियासी दो हज़ार सत्रह। सेवेंटी नाइन्टी स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है। चिनाब इसका one of the main river है, चिनाब, क्योंकि सारे उधमपुर से ही निकल जाता है, चिनाब डोडा, अ, से निकलता है। ये Salal hydro electric power project यहाँ पे मिलेगा आपको चिनाब रिवर पे। तो कहाँ पे कि-, रियासी में क्या है? Chenab Salal hydro electric power project.
वैष्णो देवी है यहाँ पे मिलेगा आपको, शिवखोरी मिलेगा, दारसर बाबा, बाबा शियादी लोकेटेड इन दिस डिस्ट्रिक्ट. ये कुछ टूरिस्ट प्लेसेस है जो कि इंपॉर्टेंट बन जाते हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी काकरेल पंथाल में आपको मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी, तो ये आप याद रख लीजिए। उसके बाद हम सांबा डिस्ट्रिक्ट पढ़ेंगे। सांबा जम्मू का, सांबा के बारे में आपको याद रखना है कि 2007 में ये बनाया गया था। कब? 2007 में, 2007। दैट मीन्स ये किससे निकाला गया है? Samba has been carved out of Jammu, क्योंकि जम्मू सांबा इकट्ठे हैं, एक एक साथ है। And some parts of Udhampur और कठुआ भी इसके साथ रखे गए। जियोग्राफिकल एरिया नौ सौ चार, कितना? 904। पुरमंडल ब्रिज यहाँ पे आपको मिलेगा। Samba is separate from Jammu district by Purmandal bridge. Jammu और सांबा के बीच क्या है? पुरमंडल ब्रिज। इंडस्ट्रियल एरिया यहाँ पे है, ये तो आपको पता है, जैसे पुलवामा में लासीपुरा में इंडस्ट्रियल एरिया है, इसी तरह यहाँ पे भी एक इंडस्ट्रियल एरिया है। यहाँ पे राजपूत और सांबियाल्स रहते हैं एंड सलाठियाज भी यहाँ पे रहते हैं, तो कभी कभार पूछा जा सकता है ये। उसके बाद बात करते हैं लास्ट डिस्ट्रिक्ट की, वो है उधमपुर। उधमपुर नेशनल हाईवे पे पड़ता है, जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे। राजा उधम सिंह के नाम पे इसको नाम रखा गया है। ये उधम सिंह कौन था? Eldest son of Maharaja Gulab Singh. यहाँ पे है very important northern command headquarter of Indian army, northern command of headquarter, northern command headquarters of Indian army यहाँ पे आपको पाया जाएगा। Forward base support unit of Indian air force भी है, इंडियन एयर फोर्स का फॉरवर्ड बेस सपोर्ट भी है। यहाँ पे जिप्सम वगैरह निकलता है। कल्चर ऑफ दिस एरिया पहाड़ी, पहाड़ी कल्चर यहाँ पे है, बस ये आपको याद रखना है। अब हम बात करेंगे किसकी? टोपोग्राफी की। टोपोग्राफी में आता है कि यहाँ पे क्या क्या, कौन से एरियाज है, प्लेन है, माउंटेन्स है, क्या है, वो हम अब पढ़ेंगे। ये तो ऑलमोस्ट आपने पढ़ा होगा, यहाँ पे जल्दी से रिवाइज करेंगे। आउटर प्लेन्स की बात करते हैं, आउटर प्लेन्स की बात करते हैं। Plains are located in the south of Shivalik hills. जो प्लेन्स है, जैसे कि आपको पता है ग्रेटर हिमालयाज है, मिडल हिमालयाज है, लोअर हिमालयाज है, तो उसी के उसी तरह फिर उनके बाद आ जाते हैं ग्रेटर प्लेन्स ऑफ इंडिया, आपने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो शिवालिक के बाद पहले आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, कहाँ पे, मैप पे।
जैसे कि ये मैप है, यह है वैली ऑफ कश्मीर, यहाँ पे आएँगे ग्रेटर हिमालयाज़, ज़ानस्कार वानस्कार, ये आप देख लीजिए बुक पे से, मिडल हिमालयाज़, फिर लोअर हिमालयाज़, फिर यहाँ पे प्लेन्स आ जाते हैं, ग्रेटर प्लेन्स इस एरिया में। तो इन्हीं को हम देख रहे हैं कि ये बोलता है कि these plains are located south of Shivalik hills, यानी कि शिवालिक हिल्स के नीचे क्या आ जाते हैं, साउथ की तरफ क्या आते हैं, plains, greater plains. Main many hill stream called khads, जो हिल से जो नदियाँ बहती हैं उनको क्या बोलते हैं, khads. Outer plain varies in altitude from 325 to 350 metre, यानी कि उनकी हाइट कहाँ से क्या वेरी होती है, 325 से 350 मीटर के ऑल्टीट्यूड उनकी ऑल्टीट्यूड वेरी हो जाती है, जहाँ पे वीट और राइस उगाया जाता है, ये तो हमें पता ही है। उसके बाद हम बात करेंगे किन की, शिवालिक्स की। In the north, north of outer plains lie the youngest mountains of subcontinent. तो अगर जो ग्रेटर मिडल और लोअर हिमालयाज है उनमें से सबसे यंगेस्ट कौन माना जाता है, शिवालिक्स को यंगेस्ट हिल्स माना जाता है, जिनकी विड्थ वाइड है 20 से 50 किलोमीटर और हाइट कितनी होगी, 600-1200 मीटर। जम्मू सिटी इन्हीं शिवालिक हिल्स पे, यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर आपको बोला जाएगा Jammu hill situated in Shivaliks, middle Himalayas, higher Himalayas, तो आपको लिखना है शिवालिक्स। ये तो ऑलमोस्ट सबको पता होगा। तीन सौ sixty six, three six six height है। रिवर तवी भी आपको पता है, मानसर सुरिनसर के बारे में भी आपको पता है, यहाँ पे है। सदर्न स्लोप ऑफ जो एडजॉइनिंग टू प्लेन, यहाँ पे इतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, आपको याद रखना है। यहाँ पे पुंछ मुजफ्फराबाद आगे जाके सदर्न साइड पे है। Their average height is between 1820 to 2240 metre. ये अब हम बात करेंगे कंडी एरिया यहाँ पे मिलता है आपको। Undulating slope between Ravi and Chenab, Ravi river Ravi और रिवर चिनाब के बीच जो अंडुलेटिंग स्लोप्स है उनको कंडी बोला जाता है, उनको कंडी बोला जाता है। और शिवालिक्स पे ही आपको लॉन्गिट्यूडनल वैलीज मिलेंगी जिनको हम दुनस बोलते हैं, जैसे कि देहरादून वेहरादून। इंपॉर्टेंट दुनस क्या है, जम्मू में रामकोट, सुंदरबनी, उधमपुर, ये दुनस में आ जाते हैं। ये किसके बीच है, एक साइड से रवि है, एक साइड से चिनाब है, अंडुलेटिंग स्लोप्स है, वेरी इंपॉर्टेंट। मिडल हिमालय के बारे में हम क्या पढ़ेंगे, located between river Ravi in east and Poonch in west, यानी कि रवि ईस्ट से है, पुंछ वेस्ट से है और बीच में क्या पड़ेगा, मिडल हिमालयाज।
अप टू मुजफ्फराबाद है ये। इनकी हाइट क्या है? 1200 तो उनकी थी शिवालिक्स की, ये 1820 से लेके 2240 तक इनकी हाइट मिलेगी। और विड्थ इनकी क्या मिलेगी? 10 से 60 kilometre across. They are covered by forest of deodar, Pir Panjal. ये तो याद रखने की भी ज़रूरत नहीं क्योंकि इतना याद भी नहीं रहता, वही याद रखना है जो रहेगा। Tawi, Basantar, Ujh arise from middle Himalayas, ये आपको याद रखना है। कौन कौन सा रवि, कौन कौन सा रिवर मिडल हिमालय से निकलता है? तवी, बसंतर और उज, Tawi, Basantar, Ujh. Jammu Srinagar national highway has been carved out through these mountain, very important point. जो जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे वो किसमें से निकाली गई है? वो है निकाली गई है मिडल हिमालय के थ्रू। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वैष्णो देवी भी इसी या त्रिकुटा हिल्स भी किसमें आते हैं? मिडल हिमालयाज में आते हैं। In the part of J and K people generally earn their livelihood from forestry, cattle rearing, touristy, ये तो याद रखने की जरूरत नहीं है। उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे? वैली ऑफ कश्मीर। जितना मैं पढ़ा रहा हूँ उतना ही आपको याद रखने की इस बुक में ज़रूरत है। ये बाउल शेप्ड है Kashmir valley. Mountain vary in altitude from 2770 5550, क्योंकि जो वैली ऑफ कश्मीर है surrounded on all side by high mountain ranges, जिनकी हाइट क्या है सत्ताईस सौ सत्तर से लेके 5550। साउथ में आपको मिलेगा, कश्मीर वैली के साउथ में आपको मिलेगा बानिहाल पास, जिसको हम जवाहर टनल बोल, बोलते हैं, क्योंकि जब हम साउथ की तरफ जाएंगे तो जम्मू की तरफ आते हैं। From out only the only outlet for water is the Baramulla gorge. Kashmir valley से एक ही जगह से, जो हमने सतीसर में भी पढ़ा था कि सतीसर लेक था, वहाँ से पानी निकाल दिया गया और जालोद बो को मार दिया गया, वो कहाँ से पानी निकला था? बारामूला से। तो कश्मीर में एक ही आउटलेट ऑफ वाटर है, वो कहाँ से निकलता है? बारामूला से, क्योंकि बारामूला आगे जाके फिर पाकिस्तान के साथ बॉर्डर मिलता है, वहीं फिर पानी जाता है। किसमें? अरबियन सी में। River Jhelum with its tributaries, river Jhelum तो पता ही होगा, Visho, Lidder, Erin, Modam form the main river system of the valley, Jhelum river system. तो ये क्या है? ट्रिब्यूटरीज ऑफ झेलम रिवर। कौन कौन सी? Visho, Lidder, Erin, Madhumati etcetera. Valley is 130 kilometre long, 40 kilometre wide, ये आपको याद रखना पड़ेगा। फिजियोग्राफी, फिजियोग्राफिक सब डिवीजन, अब हम पढ़ेंगे Jhelum valley floor, Karewas, side valleys, greater Himalayas, इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे हम।
तो आइए सबसे पहले जहलिम वैली फ्लोर के बारे में पढ़ते हैं। इसमें it lies between Anantnag and Baramulla, ये आपको याद रखना पड़ेगा। जो जहलिम वैली फ्लोर है ये कहाँ से कहाँ तक है? अनंतनाग से लेके बारामूला तक, क्योंकि जो नॉर्थ का एंड है वो है बारामूला और साउथ का एंड आपको अनंतनाग मिलेगा। ये आपको ऐसे याद रखना है कश्मीर वैली का। Jhelum valley floor has a thickest deposit alluvium और राइस, ये ज़रूरी नहीं। करेवाज कहाँ पे मिलेंगे आपको, जिनको हम वुडर बोलते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। करेवाज को लोकली क्या बोलते हैं? वुडर। जैसे कि प्लेटू थोड़े हाइट पे होते हैं, ऊपर प्लेन होते हैं, उन्हीं के उसी टाइप के होते हैं करेवाज। द वुडर मैंने अक्सर यहाँ से क्या कौन कौन सी वुडर आपको मिलेगी, दो तीन नेम आप याद रख सकते हो। यहाँ पे आपको मिलेगा मटन वुडर, जैनापुर वुडर आपको मिलेगा, जैनापुर वुडर, कुशीपोरा, इसी तरह मुकामा वुडर, पामपोर भी वुडर है जहाँ से सैफरन निकाला जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट पामपोर वुडर। अब हम पढ़ेंगे साइड वैलीज। साइड वैलीज क्या है? Tributaries of river Jhelum has carved out their own smaller valleys which are called side valleys. जैसे कि जहलिम रिवर की ट्रिब्यूटरीज है वो उन्होंने भी अपनी छोटी छोटी वैलीज बनाई है जिनको हम साइड वैलीज बोलते हैं। बस इतना ही याद रखना है। ये किससे बन जाती है साइड वैली? जहलिम रिवर की ट्रिब्यूटरीज से, क्योंकि यही यहाँ का मेन रिवर है। On flat areas paddy is grown while sandy areas maize is commonly grown. Flat यानी कि जो ऊपर की फ्लैट एरिया वहाँ पे क्या उगाया जाता है? राइस, क्योंकि उसमें पानी जमा होना चाहिए। राइस के लिए, राइस को उगाने के लिए पानी दो तीन महीने जमा होना चाहिए, इसलिए उसके लिए फ्लैट ज़मीन चाहिए। जो आप स्लोप वाली यानी कि जैसे माउंटेन का स्लोप है वहाँ पे मेज़ वगैरह उगाया जा सकता है, क्योंकि उसको उतना पानी, फ्रीक्वेंट पानी नहीं चाहिए होता है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ज्योग्राफी पॉइंट ऑफ व्यू से। Some important side valleys of Kashmir are, side valleys दो तीन नाम है आप याद रख सकते हो। सिंध वैली है, दक्सुम वैली है और लिदर वैली है। लिदर भी क्योंकि साइड वैलीज किससे बनती है? ट्रिब्यूटरीज ऑफ जहलिम से। तो ट्रिब्यूटरीज ऑफ वैली क्या है? लिदर है तो लिदर वैली, सिंध है तो सिंध वैली, इसी तरह दक्सुम है तो Daksum valley. The side valleys are generally inhabited by Gujjars, यहाँ पे गुज्जर ज़्यादा रहते हैं। ग्रेटर हिमालय सब रीजन क्या है? Himalaya separate the valley of Indus, greater Himalaya separate the valley of Indus, ये वैली ऑफ इंदस को सेपरेट करती है। बस यहाँ पे आपको इतना याद रखना है। अब पढ़ेंगे हम ग्रेटर हिमालय। अभी हम क्या पढ़ रहे थे? मिडल हिमालयाज, अब हम ग्रेटर हिमालयाज पढ़ेंगे। इनको लोकली जानस्कार के नाम से जाना जाता है। एवरेज हाइट इनकी 5940 मीटर है, 5940 मीटर।
और इसका क्या याद रखना है, Zanskar and Suru rivers flow through Zanskar, क्योंकि हम इंडिया पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ रहे, जे एंड के के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, इसलिए यहाँ ज़ांस्कर एंड सुरु रिवर्स यहाँ पे आपको मिलेंगे। Some of the coldest places इसी ग्रेटर हिमालयाज पे, क्योंकि ज़्यादा हाइट होगी तो ज़्यादा सर्दी होगी, जो कि द्रास, रैंगडम वगैरह है, ये some of the coldest places मानी जाती है। चालीस डिग्री माइनस चालीस डिग्री कहाँ पे पड़ा था? द्रास में, कोल्डेस्ट प्लेस ऑफ मानी जाती है, out from polar regions. Ladakh region, Ladakh region के बारे में क्या है, एरिड टेबल लैंड है, एवरेज हाइट है 500 मीटर, कोल्डेस्ट डेजर्ट माना जाता है, कोल्ड डेजर्ट माना जाता है ये। रिवर इंदस यहाँ से निकलता है, कहाँ से? लद्दाख से। तो Ladakh range forms the right bank of river while as Zanskar range forms its left bank. That means ये इंदस है, अगर इंदस यहाँ से यहाँ जा रहा है that means इसका राइट बैंक ये बन जाएगा, लेफ्ट बैंक ये बन जाएगा। तो राइट बैंक पे इसका कौन है? लद्दाख, और यहाँ से इसका क्या पड़ेगा? ज़ांस्कर। ये आप कह रहे हैं world second highest peak K two इसी या काराकोरम रेंज कहाँ पे है? ग्रेटर हिमालयाज में। के टू पीक कहाँ पे है? ग्रेटर हिमालयाज में। ये आपको ऐसे याद रखना है। सियाचिन, बालतोरो, हिस्पार ग्लेशियर्स यहाँ पे। ग्रेटर हिमालयाज में क्या कौन से ग्लेशियर आपको मिलेंगे? सियाचिन, बालतोरो, हिस्पार। अब हम बात करेंगे क्लाइमेट की। क्लाइमेट क्या है? क्लाइमेट और वेदर में क्या फ़र्क है? Climate has been defined average weather conditions at a specific place over a lengthy period of time. ये साइंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्लाइमेट और वेदर में कंडी-, वेदर कंडीशन में क्या फ़र्क है। क्लाइमेट बहुत टाइम पीरियड को एवरेज उसका निकालता है, वेदर शॉर्ट पीरियड का टाइम। फॉर वेदर एक दिन का माना जाएगा, लेकिन क्लाइमेट फॉर एग्जांपल 30 सालों के बारे में हम एवरेज वेदर कंडीशंस पढ़ते हैं, उसको क्लाइमेट बोला जाता है। जम्मू एंड कश्मीर का जो क्लाइमेट है वो sub tropical region is situated in sub tropical region. Sub tropical region आपको ग्लोब पे पता चलेगा, जैसे कि ये ग्लोब है, ये इक्वेटर है, ये हो गए ट्रॉपिकल रीजन्स, ये वाला। इसके बाद आता है सब ट्रॉपिकल रीजन्स, फिर आते हैं पोलर रीजन्स। तो जम्मू एंड कश्मीर किस में पड़ता है? सब ट्रॉपिकल रीजन में। और इसका क्लाइमेट क्या है? Greater action influence by its mountain nature, mountain से इसका क्लाइमेट इन्फ्लुएंस होता है। तो अब हम क्या पढ़ेंगे? Climate of southern part of division in southern plain and adjacent Shivalik resemble the climate of Punjab. जो इसके सदर्न रीजन है उनका क्लाइमेट किसके साथ मिलता जुलता है? Climate of southern part of the division that is southern plains Resemble the climate of Punjab with hot summers coupled with monsoon rains and cold winters. ये पॉइंट आपको याद रखना पड़ेगा। फिर उसके बाद ये टेबल आपको देखना पड़ेगा, winter cold weather, summer hot weather, ये जम्मू डिवीजन का है क्योंकि कश्मीर में बर्फ़ भी पड़ती है, जम्मू में नहीं पड़ती है, तो ये आपको ऐसे याद रखना पड़ेगा। उसके बाद आइए पढ़ते हैं विंटर सीज़न, क्योंकि इसमें ये इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि ये इतना ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑलमोस्ट हम सबको पता है। क्लाइमेट तो हम ये यहाँ का क्लाइमेट किसको नहीं पता होगा। यहाँ का विंटर स्टार्ट होता है कोल्डेस्ट मंथ जनवरी में होता है जम्मू में, ये किसको नहीं पता, सबको पता है जम्मू में ज़्यादा सर्दी पड़ती है, मिस्ट एंड फॉग होता है, ये याद रखने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे जो ऑरिजिनेट होता है ये वो मेडिटेरेनियन सी से हो जाती है, जो वेव्स आती है वही उसी की वजह से यहाँ पे बारिश वगैरह होती है। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। वेस्टर्ली विंड्स या ऑल्सो कॉल्ड टेम्परेट साइक्लोन्स की वजह से रेनफॉल होता है कहाँ पे, जम्मू में। ये पॉइंट पूछा जा सकता है। जम्मू में जो बारिशें होती है विंटर में वो किसकी वजह से होती है, जो टेम्परेट साइक्लोन्स या वेस्टर्ली विंड्स होती है जो कि मेडिटेरेनियन सी से उठती है, उसी से यहाँ पे बारिश होती है। समर के बारे में तो सबको पता है। समर के बारे में क्या है, सबसे ज़्यादा मई में क्या होता है, गर्मी पड़ती है 38 डिग्री सेल्सियस मई, कभी तो 40, अब भी 40 भी जाता है। लू के बारे में तो पता ही है। Dry winds called loo blow which add to the miseries to the people, बहुत ही खतरनाक विंड्स होती है। उसके बाद रेनी सीज़न, रेनी सीज़न जून में स्टार्ट होता है, मिडल ऑफ जून में, मिडल ऑफ जून में, और ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है और 65 सेंटीमीटर तक रेनफॉल यहाँ पे होता है। अब कश्मीर का पढ़ते हैं winter season, spring season, summer, autumn, तीन तीन महीनों का एक सीज़न है। नवंबर से फेब विंटर, मार्च से मई स्प्रिंग, समर से summer season May to September, September to October autumn season. तो इसमें उतना ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है नहीं, जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होंगे मैं आपको बताता हूँ। विंटर में यहाँ पे स्नोफॉल होता है, ये तो आप सब लोगों को पता है। चिलई कलान 40 दिन का होता है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जबकि सबसे ज़्यादा ठंड पड़ती है विंटर में, इन्हीं 40 दिनों में पड़ती है, जिसको क्या बोला जाता है, चिलई कलान। ये एक पॉइंट है जो एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। यहाँ पे भी वही ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आ जाते हैं जिसकी वजह से सर्द हवाएँ या बारिश या बर्फ़ हो जाती है यहाँ पे। Sunshine is low, relative humidity remains about 90%, very important point. ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर कोई टफ क्वेश्चन बनाने की सोचेगा तो वो बोलेगा यहाँ पे रिलेटिव ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, कम होती है या हाई कितनी होती है, तो 90% relative humidity, not humidity, relative humidity. Humidity और रिलेटिव ह्यूमिडिटी में फ़र्क है। सनशाइन लो होती है तो सबको पता ही होगा।
स्प्रिंग के बारे में क्या, जिसको कश्मीरी में क्या बोला जाता है, सोंत, एस ओ एन टी, सोंत बोलते हैं, सोंत इसको। ये मार्च में स्टार्ट होती है, सबको पता है। Maximum rain during this season, Kashmir में सबसे ज़्यादा रेन इसी सोंत में पड़ती है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो जम्मू वाले होंगे उनको शायद डिफ़िकल्टी होगी ये नाम याद रखने में। समर सीज़न, समर सीज़न में जुलाई हॉटेस्ट माना जाता है कश्मीर में, क्योंकि जम्मू में पहले ही गर्मी स्टार्ट हो जाती है, जम्मू कश्मीर में बाद में। मिड सितंबर ऑटम में आपको क्या याद रखना है, ऑटम में हो जाती है फ्लावरिंग ऑफ किसकी स्टार्ट, सैफरन की। ये पॉइंट आपको याद रखना है क्लाइमेट पॉइंट ऑफ व्यू से। फ्लावरिंग ऑफ सैफरन कब स्टार्ट होती है, ऑटम सीजन में। बस ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है इसमें याद रखने के लायक, बाकी नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो आके आपको याद रखने हैं, वो क्या है, सीजन्स ऑफ वैली आपको ऐसे भी याद रख सकते हैं। Climate of Kashmir can also be divided into six seasons, six season भी इसको याद रखने हैं। स्प्रिंग दो दो महीनों का एक सीज़न, सोवत जिसको बोलते हैं, mid March to mid May. सोवत के बाद आएगा समर सीधे, जबकि विंटर आएगा पहले। तो विंटर को इसने दो पार्ट्स में बोला है, विंटर यानी कि जिसको वंद बोलते हैं कश्मीरी में, और आइस कोल्ड जिसको शिशिर बोलते हैं, यानी कि जब क्या हो जाती है जो चालीस दिन की वो जिसमें आता है चिलाई कलान। रेनी सीजन, समर के बाद इसने रेनी सीज़न एक रखा है और ऑटम को अलग से रखा है। ये ऐसे, ये नॉट दैट मच इंपॉर्टेंट, आपको ये दो तीन पॉइंट्स इसमें याद रखने हैं। स्प्रिंग को कश्मीर में क्या बोलते हैं, सोंत। समर को बोलते हैं रेतकोल, ये याद रखना है। ये कश्मीरी नेम अगर कोई पूछा, पूछेगा तो मुझे लगता है अगर पूछ सकता है तो ये आपको याद रखने की ज़रूरत है। विंटर को वंद बोलते हैं, ऑटम को हरद, रेनी को वहरात, समर को रेतकोल, स्प्रिंग को सोंत। बस ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। Climate of region is very cold, Ladakh की बात है, cold and dry, cold and dry, चालीस degree, sometimes fall even below forty degree, यानी कि coldest place. Drass is the coldest place, ये तो पता है। और इसमें 1986 में 48 degree was recorded at Drass, सबसे कोल्डेस्ट जो बना 48 डिग्री 1986 में, अभी तक का सबसे लोवेस्ट टेम्परेचर 1986 की बात है ये। बस यही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे किससे रिलेटेड, क्लाइमेट से रिलेटेड। अब पढ़ते हैं सॉइल्स। सॉइल्स के बारे में वरना ज़्यादा सॉइल्स पढ़ेंगे फिर रिवर्स वगैरह अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, वरना ये ज़्यादा लंबा हो जाएगा। सॉइल्स में आपको इंपॉर्टेंट पढ़ने हैं, हिली एंड माउंटेन सॉइल्स के बारे में कुछ पढ़ते हैं। हिली एंड माउंटेन सॉइल्स के बारे में आपको याद ये रखना है, ये एसिडिक एंड डिफिशिएंट होती है, वेरी इंपॉर्टेंट है। जब ये एसिडिक होती है तो इनमें पोटाश कम होता है, फास्फोरस नहीं होता है और लाइम नहीं होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो हिली एंड माउंटेन सॉइल्स में आपको एक ही पॉइंट याद रखना है, they are acidic and lack deficient in potash, phosphorus, lime, बस ये पॉइंट आपको याद रखना है। इनमें क्या क्या उगाया जाता है, maize, pulses and oil seeds and fodder and fodder. In Kashmir also apple, pear and walnut have been grown on sir, सेब वगैरह भी कश्मीर में इन्हीं लैंड्स पे उगाया जाता है। एलुवियल सॉइल, एलुवियल सॉइल क्या होते हैं, deposits by action of river, जो रिवर अपने साथ वो कीचड़ वगैरह लाता है उससे ये एलुवियल सॉइल बन जाती है, बहुत ही रिच होती है, प्रोडक्टिव सॉइल मानी जाती है ये एलुवियल सॉइल। रिवर एक्शन का काम है। Southern plains of Kashmir valley floor, ये कहाँ पे पाई जाती है, जो सदर्न वैलीज हैं, सदर्न प्लेन्स है कहाँ पे, कश्मीर वैली फ्लोर में। Besides Chenab valley possess narrow strip of such soil, alluvial soil में भी classified into old alluvial and new alluvial. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इससे क्वेश्चन बन सकता है। ओल्ड एलुवियम किसको बोलते हैं और न्यू एलुवियम किसको बोलते हैं। आइए देखते हैं। ओल्ड एलुवियम को बंगर बोला जाता है, very important point. Lies above the banks of rivers and in the valley they extend to karewas. बस आपको इतना याद रखना है कि ओल्ड एलुवियम को बंगर बोला जाता है, ये बैंक ऑफ रिवर्स के पास पाया जाता है। न्यू एलुवियम को क्या बोला जाता है, खदर बोला जाता है। Found in the bays and deltas of mountain rivers, जहाँ पे डेल्टा वगैरह रिवर बनाता है, जब रिवर सी में जाता है वहाँ पे ये न्यू एलुवियम पाई जाता है। तो इसको क्या बोला जाता है, ओल्ड एलुवियम को बंगर, न्यू एलुवियम को खदर। पैडी यहाँ पे ग्रो किया जाता है, चावल, राइस और वीट, ग्राम, पैडी, ये भी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तो सबको पता है कि ऑलमोस्ट हर किसी लैंड में कुछ ना कुछ उगता ही है। अब करेवाज के बारे में यहाँ पे थोड़ा बहुत ये, ये मैं थोड़ा ये करता हूँ जूम, ये ब्लर है, मैं आपको अच्छे से बताता हूँ। करेवाज सॉइल्स को जिसके पास बुक है वो लिखेगा लैक्स्ट्राइन डिपॉजिट्स। ये क्या होती है, लैक्स्ट्राइन, लैक्स्ट्राइन डिपॉजिट्स होते हैं ये। जो नोट्स बना रहा है वो लिख सकता है और जिसके पास बुक है उसको पता है लैक्स्ट्राइन डिपॉजिट्स होते हैं ये। ये कहाँ पे मिल जाती है, valley of Kashmir and Kishtwar, Kishtwar और कश्मीर वैली में करेवाज, क्योंकि सैफरन ज़्यादा एक तो कश्मीर में पाया जाता है, एक पाम्पोर एरिया में और एक किश्तवाड़ में। तो करेवा सॉइल कहाँ पे है, Karewas are flat mounds found in Kashmir and Kishtwar.
ये तो पता ही है कौन कौन से एरिया में यह है, पामपुर, मटन, त्राल, अवंतीपोरा, लतपोरा, कुलगाम, शोपियान, यहाँ यहाँ पे पाया जाता है। Karevas are generally employed for the cultivation of cash crops, वही सैफरन, आलमंड, वॉलनट, एप्पल वगैरह इसमें पाया जाता है। उसके बाद है एक सॉइल गुरुत या क्लेई सॉइल, ये आपको याद रखना है। गुरुत किसको बोलते हैं? क्लेई सॉइल को, जिसमें क्ले ज़्यादा होगा, रिच इन क्ले एंड इसकी एक इम्पोर्टेंट है वाटर, हाई कैपेसिटी वाटर, पानी को अपने अंदर रखने की ज़्यादा कैपेसिटी किसमें होती है? इसी क्ले सॉइल को, क्ले सॉइल को। They are generally employed for paddy cultivation, क्योंकि प-, चावल को बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है, इसलिए गुरुत सॉइल उसके लिए अच्छी बनती है। उसके बाद कौन सी सॉइल है? बेहिल। बेहिल कौन सी सॉइल होती है? Loamy soil. Loamy soil क्या है? Behil is rich in loam soil having high humus content and fertility. इसमें ह्यूमस कंटेंट ज़्यादा होती है और फर्टिलिटी भी ज़्यादा पैडी के लिए अच्छा पाया जाता है। तो ये पॉइंट दो आप इसमें याद रख सकते हो, not that much important. Sickle, sickle मतलब सेक बोलते हैं कश्मीर में सैंड को, तो सिक्किल से मतलब सैंडी सॉइल। तो इसमें आपको याद रखना है एज ऑफ करेवाज पे पाया जाता है, बस इतना ही याद रखना है। अगर अच्छी इरिगेशन की जाएगी इसमें तो प-, पैडी इसमें उगाया जा सकता है, बस इतना याद रखना है। सिक्किल सॉइल किसको बोला जाता है? सैंडी सॉइल को, बस इतना। दजलत, दजलत मतलब दजलत सैंडी सिल्ट, सैंडी सिल्ट इसको याद रखना है। नियर स्वाम्प्स, जहाँ पे स्वाम्प्स होते हैं वहाँ पे ये पाया जाता है। And if water is allowed to stagnate in this soil it turn is red in colour. अगर इसमें पानी बहुत देर तक रखा जाएगा तो ये रेड कलर बन जाती है, तो ऐसे इसको याद रखना। नंबल, पियट्टी सॉइल, नंबल ज़मीन बोला जाता है। तो ये क्या है, ये कहाँ पे पाया जाता है? झेलम रिवर के बैंक्स पे पाया जाता है, वुलर एंड आचार लेक्स के पास ये पाया जाता है। इसमें रेप सीड, मस्टर्ड, मेज़ और फॉडर उगाया जाता है। बस आपको इतना याद रखना है, इसमें जो ये नंबल है इसको पीएटी सॉइल बोला जाता है, बस इतना याद रखना है। उसके बाद है टांड, जिसको माउंटेनस सॉइल भी बोला जाता है, बस इतना याद रखना है, टांड को माउंटेनस सॉइल बोला जाता है। और जबल ज़मीन को अल्कलाइन सॉइल बोला जाता है। जबल ज़मीन को क्या बोला जाता है? अल्कलाइन ज़मीन। अगर इसमें एक्सेसिवली इरिगेट किया जाएगा तो ये फर्टिलिटी लूज़ करता है, अगर इसको ज़्यादा पानी दिया जाएगा तो ये फर्टिलिटी लूज़ करता है और अल्कलाइन बन जाती है। क्या बन जाती है? अल्कलाइन, इसलिए इसको जबल ज़मीन बोला जाता है। खार ज़मीन, खार ज़मीन का मतलब क्या है? Middle of fertile, sometimes in middle of fertile land patches of acidic soil occurs which are known as khar ज़मीन। फर्टाइल लैंड के बीच बीच में, फॉर एग्जांपल ये फर्टाइल लैंड है, इसके बीच बीच में कुछ क्या होगी, पैचेस ऑफ एसिडिक सॉइल होगी, उसी को बोलते हैं खार ज़मीन। ये सारी क्या है, फर्टाइल लैंड, बीच बीच में कुछ ज़मीन रही होगी जो फर्टाइल नहीं है, एसिडिक है, उसी को खार ज़मीन बोला जाता है। उसके बाद इसने कुछ ये लिखे हैं ट्रैश और त्रुश, त्रुश, त्रुश बोलते हैं कश्मीर में, जो क्या होती है, ब्रिटल होती है, उसको त्रुश बोलते हैं। Soil which fails to hold irrigated water is called trush. Hold which fails to hold, इसमें इरिगेटेड पानी नहीं रहता है, यानी कि इस बहुत पानी पीता है फिर भी सूखी ही रहती है। सख्त ज़मीन, शत is the soil which contain sand and gravel. इसमें तो कंकर वगैरह भी होते हैं, ये छोटे छोटे पत्थर भी होते हैं, अराउंड माउंटेन स्ट्रीम्स के पास ये होती है। अब कुछ लद्दाख की सॉइल्स है। Soils of Ladakh are unique and have largely mechanical origin. Mechanical origin उनका ज़्यादा है, ये याद रखना है, मैकेनिकल ऑरिजिन है इनका ज़्यादा। They are rich in potassium nitrate and phosphorus. इनमें क्या क्या ज़्यादा होता है, पोटाशियम नाइट्रेट एंड फास्फोरस इनमें ज़्यादा होता है। एग्रीकल्चर रिटर्न्स एक्सीलेंट, ठीक ठाक है इनका, अच्छा खासा। On the river terraces of Indus and tributaries the soils are of alluvial nature, क्योंकि रिवर पे, जो रिवर के साइड पे उस पे ज़्यादा एलुवियल सॉइल ही मिलती है, तो पल्स सीड्स, वीट वगैरह इस पे उगाया जाता है। तो ये थे सॉइल्स के नाम। अगला लेक्चर जो है वो किस पे होगा, वो होगा रिवर्स एंड लेक्स पे, वो अगले लेक्चर में कवर करेंगे, वरना ये सबसे ज़्यादा हो जाएगा। Thank you very much, मिलते हैं अगले वीडियो में। जितना हो सके लाइक और शेयर कीजिए।